आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मॉनिटर के बारे में। जैसा कि हमारे कमेंट में बहुत सारा कमेंट ये आता था कि सर आप मॉनिटर कौन सा यूज करते हैं। तो जो लोग Video Editing करते हैं, Photo Editing करते हैं या फिर Graphics Designing करते हैं, तो उसके लिए जो मॉनिटर होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, हम कौन सा मॉनिटर यूज करते हैं अपने Video Editing के लिए, Photo Editing के लिए, तो आज के इस ट्यूटोरियल में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलते हैं हम क्रोम ब्राउज़र के ऊपर। क्रोम ब्राउज़र हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं और यहाँ से आप फ्लिपकार्ट या अमेजोन जहाँ पे आपको सस्ता दिखता है वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे फ्लिपकार्ट को ओपन करते हैं। हम सिर्फ मॉडल आपको बताएंगे, परचेज आपको जहाँ से करना है। अगर ऑनलाइन आप परचेज करते हैं तो थोड़ा सा महंगा पड़ता है, ऑफलाइन थोड़ा सा अगर सस्ता पड़ जाएगा। तो यहाँ पे हम फ्लिपकार्ट को ओपन कर लिए और एक मॉडल है मेरे पास एलजी का। एलजी का 27 इंच का एक मॉनिटर आता है, बहुत ही बेहतरीन मॉनिटर है। आपको वो मॉडल दिखाते हैं और हम कौन सा मॉनिटर यूज करते हैं वो वीडियो को अंत में हम आपको बता देंगे कि हम कौन सा अभी मॉनिटर यूज कर रहे हैं। तो देखिए 27 इंच का मॉनिटर एक ये है एलजी का, जिसका कि मॉडल नंबर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा two seven M P eight nine H M, इसका मॉडल नंबर है। ये मॉनिटर में सबसे खास बात यह है कि इसका जो लुक है, लुक बहुत ही बेहतरीन दिया हुआ है, क्योंकि इसका जो फ्रेम है चारों साइड का फ्रेम फ्रेमलेस है, मतलब कि इसके साथ में बॉर्डर नहीं है और ये देखने में थोड़ा सा यूनिक लगेगा। और इसका जो नीचे स्टैंड है वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। ये मॉनिटर आपको लगभग लगभग बीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पे रेट है। आ, मार्केट से अगर परचेज करते हैं तो थोड़ा मोड़ा इसमें डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर फ्लिपकार्ट से लेते हैं तो इतना रेट है। हालांकि इसका रेट आज से तीन चार मंथ पहले इसका रेट तेईस हज़ार था और अभी इसका रेट लगभग साढ़े बीस हज़ार के आसपास है। इसमें आपको ऑडियो भी मिल जाएगा, मतलब कि इसमें स्पीकर लगा हुआ है। इसमें दो एच डी एम आई भी मिलेगा और एक वी जी ए है। तो इतना सारा है। और उसके बाद IPS display है, बहुत ही बेहतरीन है ये फोटोशॉप और Video Editing के लिए। तो आप इसको परचेज कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा कॉस्टली है। अगर इससे भी आपको लो बजट में आना है तो उसके लिए एक मॉनिटर हम आपको बताते हैं। यहाँ पे आप डेल में चले जाइएगा, डेल 27 इंच मॉनिटर यहाँ पे सर्च मारिए और यहाँ पे आ जाएगा। उसका model number S two seven two one H N करके एक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ आ गया ये मॉडल।
तो इसका मॉडल हम फिर से बताते हैं, S two seven two one H N, ये इसका मॉडल नंबर है और इसका रेट है पंद्रह हज़ार आठ सौ निन्यानवे रुपया। इसका रेट पहले थोड़ा सा कम था, अभी थोड़ा सा बढ़ा है। जैसे कि एलजी में हम आपको बताए थे कि पहले बढ़ा था, अब कमा है। इसका क्या है कि पहले इसका थोड़ा सा कम था और अभी ज़्यादा है। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन है। इसमें ज़्यादातर लोगों को देखते हैं हम फ़ोटोशॉप Graphics Designing करते हुए। इसके पहले जो मॉनिटर दिखाए थे वो मल्टीपर्पज़ के लिए है, लेकिन इसमें अगर आप वीडियो का कलर सॉरी फ़ोटो का कलर ग्रेडिंग आप करते हैं तो बहुत ही परफेक्ट होता है। जैसे होता क्या है कि आप फ़ोटोशॉप यूज कर रहे हैं, फ़ोटोशॉप में अपने मॉनिटर पे जो भी फ़ोटो बनाए और फ़ोटो बनाने के बाद जब हम लैब में प्रिंट के लिए भेजते हैं तो कलर इधर उधर हो जाता होगा। जैसे कि हम यहाँ कुछ कलर एडजस्ट करके दिखाई आ, मेरे मॉनिटर दिखाई दे रहा है, और जब हम लैब से प्रिंट करवा के कोई भी फ़ोटो को मंगाते हैं तो वो क्या होता है कि थोड़ा सा डीप हो गया या फिर रेड टोन आ गया या ब्लू टोन आ गया। तो ये मॉनिटर जब आप लीजिएगा तो ये सब आपका झंझट ही ख़त्म हो जाएगा। मतलब जो आपका एक्यूरेट डिस्प्ले पे दिख रहा है वही आपका लैब में प्रिंट होके आएगा। तो एक मॉनिटर ये है, उससे सस्ता है, लेकिन ये इसमें फ़ोटो एडिटिंग का बहुत ही Best Moniter हम इसको मानते हैं। अब देखिए तीसरा मॉनिटर, इससे भी हम सस्ता आपको दिखाते हैं, वो होगा एसर कंपनी का सत्ताईस इंच। उसका हो तो मॉडल नंबर है H A two seven zero. अब इसमें देख लेते हैं H A two seven zero कहाँ पे है। H A two seven zero देखिए ये है। इसका रेट है, सब जो भी हम मॉनिटर बता रहे हैं सब सत्ताईस इंच के आ, का ही बता रहे हैं। तो इसका भी सत्ताईस इंच का हम देखते हैं, इसका रेट बहुत ही कम है। आ, इसका रेट लगभग आपको मिल जाएगा तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपये में। ये इसका रेट आ, सेम है, मतलब कि इसके तीन चार मंथ पहले हम देखे थे तो इसका रेट इतना ही है। और इसका रेटिंग भी देख लीजिए 4.4 रेटिंग है, मतलब कि मॉनिटर जब बढ़िया होगा तभी इसका रेटिंग इतना अच्छा है। इसमें आपको IPS display है, इसमें आ, मतलब कि जब आप आ, लगातार काम कीजिएगा तो ऐसा नहीं कि आपके आँख में दर्द हो जाएगा, ये सब इसमें दिक्कत नहीं है। तो इसमें अगर आप कम बजट में लेना चाहते हैं तो आप इस मॉनिटर को ले सकते हैं। और हम सजेस्ट ये करते हैं कि कभी भी आप Video Editing या Photo Editing करते हैं तो कम से कम आप 27 इंच का ही डिस्प्ले रखें। उसमें क्या होता है कि आपको डिटेल पूरा अच्छे से दिखाई देता है। तो डिटेल जब तक दिखाई नहीं देगा तो काम करने में मज़ा नहीं आता है। तो जब भी आप मॉनिटर लीजिए तो 27 इंच का ही मॉनिटर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये मॉनिटर आप ले सकते हैं। हालांकि आपको अगर रेट में इधर उधर करना है तो आप इसका मार्केट से रेट ले सकते हैं, या फिर आप इसको अमेज़न पे भी देख सकते हैं कि उसमें क्या रेट है, इसमें क्या रेट है। तो वो आप कहीं से भी लीजिए, उससे हमको कोई मतलब नहीं है। हमको मतलब यही है कि आपको बताना है कि कौन सा मॉनिटर यूज करें हम अपने Video Editing, Photo Editing में या फिर ग्राफिक्स डिज़ाइन में।
तो हम आज तीन मॉडल चूज करके आपके लिए रखे थे और हम जो अभी यूज कर रहे हैं मॉनिटर वो एलजी का ही यूज कर रहे हैं। एलजी का 27 इंच मॉनिटर है मेरे पास दो पीस अभी फ़िलहाल में, जिसमें कि हम video editing, Photo Editing सब उसी में करते हैं। एलजी का 27 इंच का मॉनिटर है, उसका मॉडल नंबर हम आपको बता रहे हैं यहाँ पे। एलजी का 27 इंच में मॉडल हो गया two seven M P eight nine H M. हाँ, आपको डिस्प्ले पे भी शो कर आ, कर रहा होगा वो, आप देख सकते हैं ये वाला। ये मॉनिटर हम अभी फ़िलहाल में यूज कर रहे हैं और जिसमें अभी वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा हुआ है वो भी 27 इंच पे ही लगा हुआ है। तो एलजी का 27 इंच हम यूज कर रहे हैं अभी फ़िलहाल में। मेरे पास दो मॉनिटर है, मॉनिटर बहुत ही बेहतरीन है, आप चाहें तो ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जानकारी आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। तो फ्रेंड्स आज तक ले इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।